दोस्तों कि आप गर्मियों से बोर हो गए हैं तो आप इन जगों पर ज़रूर जा कर देखें क्योंकि यहां पर आपकी सारी बोरियत खतम हो जाएगी दोस्तों आपका स्वागत है ट्रेवल एलेफेक्स में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसे डेस्टिनेशन जहां पर आप गर्मी के मौसम में जा सकते हैं लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि इसी चैनल पर हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सारी रूचक जानगारी आज हम आपको भारत के चुनिंदा जगों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां आप समर सीजन को प्लान कर सकते हैं यहां पर जाईए और आपका समर सीजन यादगार बन जाएगा यहां पर आप वाटर एडवेंचर का आनद ही उठा सकते हैं तो सबसे पहले है रिशिकेश उत्तराखंड का देव भूमी उतराखंड में रिशिकेश अध्यात्म के साथ साथ वाटर एडवेंचर के लिए भी जाना जाता है। गर्मियों के दोरान सैलानियों का भारी जमावडा लगता है। पहाडों से आती गंगा इस दोरान एडवेंचर का सबसे अच्छा माध्यम बन जाती है। विभिन वाटर स्पोर्ट्स का आनन्द उठाते हैं। रिशिकेश में आप कई तरह की वाटर एडवेंचर का दुभव ले सकते हैं। अगर आप वाइट वाटर राफ्टिंग का आनन्द उठाना चाते हैं तो आप यहां से कुछी दूर पर कोडियाला गाउं का सफर भी कर सकते हैं। यहां की राफ्टिंग स्ट्रेच काफी रोमांचक माने जाती हैं। यहां आप प्राकरतिक दृष्टियों का भी आनन्द ले सकते हैं। पूरी तरह जम जाती है। इस दौरान चादर ट्रैक के नाम से यह जानी जाती है। जिस पर चलकर लोग कई किलोमेटर के एडवेंचर ट्राक का रोमांचक आनन्द लेते हैं। दोस्तों सर्दियों में जहां जन्सकार नदी बर्फ की चादर में बदल जाती है। वहीं गर्मियों में ये नदी वाटर एडवेंचर के लिए बेहत आकर्शक बन जाती है। इस नदी में राफ्टिंग करना बड़े से बड़े राफ्टर के लिए किसी बड़ी चिनौती से कमने हैं। नदी के प्रतेक श्रेणी के रैपेट्स काफी चिनौती पूर्ण होते हैं। अगर आप साहसिक एडवेंचर के शौकीन हैं तो इस घाटी का प्लान बना सकते हैं। इसके बादे दोस्तों केरल का कोवलम। कोवलम दक्षण भारत के केरल राजिका छोटा सांतटी ये शहर है। ये तिरुवरनत्पुरम के दक्षण में है। कोवलम अपने समुदरी बीचों के लिए विश्व भर में जाना जाता है। जहां आप साल के हर महीने परेटकों को देख सकते हैं। खासकर गर्मियों के मौसम में जहां सैलानियों का अधिक जमावडा लगता है। क्योंकि इस दोरान परेटक समुदरी आपो हवा के वीच वाटर एडवेंचर का आनन लेना जादा पसंद करते हैं। कोवलम में अरब सागर का साफ पानी आपको अपनी तरह पाकर्शन करेगा। जिसे देखकर मन में एक बार इसमें छलांग लगाने का तो जरूर मनाएगा। कोवलम में वोटिंग और कायकिंग सबसे जादा किये जाने वाली वाटर आक्टिमिटीज हैं। इसके अलावा आप यहां पैरा सेलिंग, विंड सर्फिंग और वाटर स्कींग का आनन भी उठा सकते हैं। दोस्तों इसके बाद है लक्षदीप का कवरती, कवरती लक्षदीप की राजधानी हैं। जो यहां के त्वीप समू का एक भाग है। लक्षदीप भारत के खुबसूरत परेटन गंतव्यों में किना जाता है। जहां भारती सैलानियों के साथ साथ विदेशी परेटक भी आते हैं। अपने समूदरी द्वीपों के लिए प्रसिद लक्षदीप गर्वियों के मौसम में एक मोख्य गंतव्यों माना जाता है। जहां जाधा तर लोग वाटर एडवेंचर का आनन देने के लिए आते हैं। करवत्ती कई तरह से वाटर स्पोर्ट्स के साथ परेटकों को अपनी तरफ आकर्शत करता है। यहां आप काया किंग से लेकर स्कूबा डाइविंग और स्नॉर्क्यलिंग जैसी वाटर आक्टिविडीज का भरपूर आनन द उठा सकते हैं। यहां के शांत लागून तरह की काया किंग योच्टिंग के लिए जाने जाते हैं। यहां का डॉल्फिन राइट सेंटर काफी जादा लोग परिये हैं। इसके बाद है दोस्तों अंडमान ट्वीब। अंडमान वाटर एडवेंचर का हब कहा जाता है। अंडमान भारत की चनिंदा उभरते हुए परियतन केंद्रों में शामिल है। जिसकी तस्वीर मात्र देखकर एक बार यहां आने का मन जरूर करेगा। अंडमान अपने समुदरी जीवन के लिए जाना जाता है। जिसे देखने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं। तरह की और जानकारी के लिए जुड़े रहें ट्रावल एनेफेक्स के साथ। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।